ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है safewater. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा एनवायरनमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर का पहला topic, that is safewater. ये सारे टॉपिक्स हैं जो हम एनवायरनमेंट एंड हेल्थ में करने वाले हैं। बहुत सारे वाटर के टॉपिक्स हैं, ये आपको जितने दिख रहे हैं, प्लस यहाँ तक के ये सब वाटर के टॉपिक्स हैं। उसके बाद एयर वाले टॉपिक्स हम करेंगे, एयर वाले टॉपिक्स में ये सारे टॉपिक्स करेंगे। उसके बाद वेंटिलेशन रहेगा, हाउसिंग रहेगा, रेडिएशन, लाइट, हाउसिंग में ओवरक्राउडिंग भी रहेगा, नॉइस रहेगा, फिर वेस्ट डिस्पोजल्स वगैरह रहेगा। ये सारे टॉपिक्स हम एनवायरनमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर में कवर करेंगे। ठीक, जैसा कि आप यहाँ देख सकते हो कि भैया ये 13.1 लिखा है, मतलब 13.1 में हम एनवायरनमेंट एंड हेल्थ पढ़ेंगे और जो 13.2 होगा ना उसमें हम एंटोमोलॉजी पढ़ेंगे। ठीक, तो इन दोनों ही चैप्टर्स को मैंने विभाजित कर दिया है, अलग-अलग पढ़ेंगे हम। ओके, तो शुरू करते हैं हमारा एनवायरनमेंट एंड हेल्थ वाले चैप्टर का पहला topic, that is safewater. अब भाई safewater का मतलब क्या होता है? आपको कई जगह आएगा safewater क्या होता है, या safeandwholesomewater क्या होता है, या wholesomewater क्या होता है, या आपसे वाइवा में पूछा जाएगा पीने लायक पानी कैसा होना चाहिए, या घरेलू इस्तेमाल के लिए पानी जो होता है वो कैसा होना चाहिए। ये बहुत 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 कॉमन क्वेश्चन जो है that is कि भैया safewater क्या होता है। आपसे सीधा पूछ लिया जाता है कि safewater क्या होता है। तो कैसे याद रखेंगे? हम याद रखेंगे ऐसे, PCOD। खूब सुना है ना अपन ने PCOD। बस कैसा होता है ये, प्लीजेंट टू टेस्ट होना चाहिए, यानी स्वाद में खराब नहीं होना चाहिए, अच्छा ही होना चाहिए। अच्छा इन द सेंस कि होते हैं ना मीठा पानी है, खारा पानी है और अजीब सा टेस्ट आ रहा है, तो टेस्ट नहीं होना चाहिए उसमें, प्लीजेंट टू टेस्ट, पीने में बुरा नहीं लगना चाहिए। ठीक है, उसके बाद कोई भी पैथोजेनिक एजेंट उसमें नहीं होना चाहिए, मतलब कि अगर जांच की जाए तो ऐसे कोई बैक्टीरिया या खतरनाक बैक्टीरियाज वगैरह ना मिले उसमें। उसके बाद हार्मफुल केमिकल्स भी उसमें नहीं होनी चाहिए, यानी कि जैसे लेड वगैरह हो गया है, ये सब कुछ आपको नहीं मिलना चाहिए उस पानी में। उसके बाद उसमें कोई ओडर यानी कि कोई गंध नहीं होनी चाहिए और कोई कलर भी नहीं होना चाहिए। ठीक है, आपने देखा है ना पानी जो होता है पूरा ट्रांसपेरेंट होता है, तो कोई कलर नहीं होना चाहिए। और आपने अगर उसको सूंघ के देखो तो उसमें कोई एक स्मेल नहीं होती है पानी में, ना अच्छी ना बुरी, कोई स्मेल नहीं होती है, यानी कि कोई भी खुशबू या बदबू नहीं होनी चाहिए। ठीक, और ऐसा होना चाहिए कि जिसको आप घरेलू इस्तेमाल कर सको, घरेलू कामकाज में इस्तेमाल कर सको, यानी कि डोमेस्टिक पर्पस के हिसाब से सही होना चाहिए। तो कैसे याद रखेंगे? PCOD।
पी में क्या जाएगा? प्लीजेंट टू टेस्ट आ जाएगा और पैथोजेनिक एजेंट नहीं होना चाहिए। सी में क्या आ जाएगा? केमिकल्स नहीं होने चाहिए, कलर नहीं होना चाहिए। ओ में क्या आ जाएगा? ओडर नहीं होना चाहिए। और डी में क्या आ जाएगा? डोमेस्टिक पर्पस के हिसाब से होना चाहिए। समझ गए? तो safewater आपसे अगर कोई पूछता है या wholesomewater, तो PCOD, pleasant to taste, pathogenic agent नहीं, केमिकल्स नहीं, कलर नहीं, ओडर नहीं और डोमेस्टिक पर्पस के लिए अच्छा। अब भाई साहब आपसे ये तो पूछ लिया safewater क्या होता है, आप पढ़ के भी चले गए, आपने जवाब भी दे दिया, लेकिन वहीं एग्जामिनर ने आपसे ये नहीं पूछा। एग्जामिनर ने पूछा अच्छा बता दो भैया कि pollutedwater किसको कहते हैं या कंटेमिनेटेडwater किसको कहते हैं, आपकी तो हवाइयां उड़ जाएंगी। हे भगवान ये क्या पूछ लिया। ओ भाई साहब कुछ नहीं पूछा है, ये जो safewater रहता है ना, इसमें ये सारी चीजें, ये सारी चीजें जिसमें ये सारे क्राइटेरिया जो फुलफिल नहीं करेगा उसी को pollutedwater कहेंगे। यानी कि अगर प्लीजेंट टू टेस्ट नहीं हुआ pollutedwater है, अगर पैथोजेनिक एजेंट हुआ pollutedwater है, हार्मफुल केमिकल हुआ pollutedwater है, ओडर या कलर हुआ pollutedwater है, डोमेस्टिक पर्पस के हिसाब से सही नहीं है पॉल्यूटेड या contaminatedwater है। समझ गए? तो पॉल्यूटेड या contaminatedwater कौन सा कहोगे? जब ये ऊपर वाले क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं करेगा तब उसको पॉल्यूटेड और contaminatedwater कहोगे। समझ गए? जैसे कहते हैं ना दूषित पानी कौन सा होता है, तो ये दूषित पानी होगा जो ऊपर के क्राइटेरिया पूरा नहीं करेगा। और साफ सुथरा पानी कौन सा होता है, तो सेफ और wholesomewater को साफ सुथरा पानी, तो साफ सुथरा पानी वो होगा जो ये पीसीओडी वाली चीजें करेगा। ठीक है, याद रहेगा। तो ये होता है आपका सेफ या wholesomewater और पॉल्यूटेड या contaminatedwater. समझ गए? अब एक और सवाल आपसे पूछा जाता है, तो इसलिए उसको यहीं पर डाल दिया कि भैया डोमेस्टिक पर्पस के हिसाब से डेली रिक्वायरमेंट कितनी होती है। डोमेस्टिक पर्पस यानी कि घरेलू कामकाज के हिसाब से आपको कितना पानी पर डे चाहिए। तो ग्रामीण क्षेत्रों में अलग चाहिए और शहरी क्षेत्रों में अलग चाहिए, याद रखना। लेकिन क्या बोला है आपने? डोमेस्टिक पर्पस के हिसाब से। और याद रखना डोमेस्टिक पर्पस में वो खेती बाड़ी नहीं आती है, ठीक है। डोमेस्टिक पर्पस यानी घर के कामकाज के लिए। तो जो ग्रामीण क्षेत्र होते हैं, रूरल एरियाज, वहां पे 40 से 60 लीटर पर कैपिटा पर डे, यानी कि हर इंसान को हर दिन 40 से 60 लीटर पानी चाहिए है। समझ गए? तो ये आपसे पूछा जाता है कि भैया पर डे आपको कितना पानी चाहिए, तो 40 से 60 लीटर पानी आपको चाहिए है पर डे।
पर बंदे के हिसाब से ग्रामीण क्षेत्र में, ठीक है, रूरल एरियाज में। वहीं जो अर्बन एरियाज होते हैं वहाँ पे करीब 150 से 200 litre per capita per day चाहिए आपको, यानी कि जो शहरी क्षेत्र है वहाँ हर इंसान एक दिन में करीब 150 से 200 लीटर पानी की खपत उसको चाहिए, ठीक है। अब ये डोमेस्टिक पर्पस है ना, तो इसमें याद रखना सब कुछ आ जाएगा, इसमें नहाना धोना आ जाएगा, खाना पीना आ जाएगा, खाना बनाना आ जाएगा, उसके बाद वो पानी फिल्टर में आपको पानी चाहिए, कूलर में आपको पानी डालना है, उसके बाद आपको गाड़ी आड़ी धोना है, ये सब कुछ में आ जाएगा आपको डोमेस्टिक पर्पस के हिसाब से। याद रखना रूरल में जो 40 से 60 लीटर इसके बीच का चीज उठा लो 50-55, तो 55 litre per capita per day पे आपको एक क्वेश्चन आया था, तो वो उसके बीच की वैल्यू होती है, पर ये अलग से एमसीक्यू आया था इसलिए अपन ने डाल दिया। अब कैसे याद रखना है, देखो पहली चीज तो याद रखना, ज्यादा वाला जो है ना वो अर्बन एरियाज में ज्यादा, शहरी क्षेत्र में एक इंसान को ज्यादा पानी लगेगा। क्यों? क्योंकि यार बहुत सारी चीजें हैं। फॉर एग्जाम्पल तुम वाटर फिल्टर की बात कर लो, इतना सारा पानी जो वो अपन को एक बॉटल देता है ना पानी, उसमें मुझे लगता है वो करीब 2 से 3 लीटर पानी तो बहा देता है। देखा है ना वो एक पाइप निकला रहता है आर ओ यू वी से वो। उसके अलावा वाटर कूलर होते हैं अपने यहाँ, खूब सारा पानी उसमें भरो, खूब सारी ठंडी हवा फेंकेंगे, फिर खाली हो जाएगा। फिर वो आधी रात को नहीं होता था कूलर भरते थे, दिमाग खराब होता था, उसके लिए भी खूब सारी पानी की खपत होती है। उसके बाद व्हीकल की क्लीनिंग करते हैं जब अपन, तो व्हीकल क्लीनिंग में जो गाड़ियां अपन धोते हैं, अपनी बाइक हो गई, अपनी साइकिल हो गई, अपनी कार हो गई, उनको अपन धो रहे हैं बैठ के, उसमें खूब सारा पानी वेस्ट हो रहा है वहाँ पे। ऐसे बहुत सारी चीजें हैं शहरी एरिया में जहाँ पे खूब सारा पानी लगता है। वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में इस टाइप का पानी की खपत कम होती है। फॉर एग्जाम्पल तुम जब ब्रश करते हो, ब्रश करते हो तो क्या करते हो भैया, ब्रश किया कर रहे हो तुम, वॉश बेसिन में नल खुला हुआ है, पानी बहता जा रहा है, ब्रश कर रहे हो आराम से, करते करते सो गए और पानी बह ही जा रहा है। उसके अलावा जब तुम शावर लेते रहते हो तो बढ़िया खूब सारा पानी बहे जा रहा है, बहे जा रहा है, तुम अय्याशी मारे जा रहे हो शावर के नीचे, खूब सारा पानी बह जाता है। तो अगर ये सारी चीजें नोटिस करो ना, तो शहरी क्षेत्र में इसीलिए 150 से 200 लीटर पानी लग रहा है, जबकि ग्रामीण क्षेत्र में देखो तो कुछ नहीं है, एक बाल्टी लेते हैं, बाल्टी भर के कुएं से पानी निकालते हैं, उसमें वो ब्रश भी कर लेंगे, उसमें वो नहा भी लेंगे, सारी चीजें हो जाएंगी उनको, ठीक। तो ऐसे याद कर सकते हो कि ग्रामीण क्षेत्र में सिर्फ 40 से 60 लीटर, जबकि शहरी क्षेत्र में 150 से 200 लीटर पानी लगता है, ठीक है। तो शहरी क्षेत्र में ज्यादा पानी की खपत होती है। उसके बाद अगर हम बात करें, ये याद रखना क्या बात की थी, डोमेस्टिक पर्पस यानी घरेलू।
कामकाज के लिए। फिजियोलॉजिकल रिक्वायरमेंट कितनी होती है इंसान को? फिजियोलॉजिकल रिक्वायरमेंट का मतलब क्या होता है? फिजियोलॉजिकल रिक्वायरमेंट का मतलब है हमारे शरीर को कितने पानी की जरूरत है। तो अगर हम अडल्ट मेल की बात करें तो करीब 3.5, 3.7 लीटर्स उसको पर डे पर कैपिटा के हिसाब से चाहिए रहता है। जबकि अगर एक एमसीक्यू आया था अलग से कि जो 12 साल की लड़की है उसको कितना, तो उसको करीब 2.1। तो मैं तो ऐसे याद किया था भैया कि 12 साल की लड़की है तो इसको उल्टा कर दो तो 2.1 हो जाएगा, तो 12 का उल्टा 21, इस पे पॉइंट लगा दो 2.1, तो 12 साल की लड़की को 2.1। और मेल, एडल्ट मेल को कितना, तो ये हो गया तुम्हारा मेल का एम, इसको टेढ़ा कर दो तो 3 हो जाएगा, तो 3.7 लीटर्स चाहिए रहेगा एडल्ट मेल को। तो ऐसे मैंने याद किया था, ठीक। कैसे याद किया था? ये हो गया तुम्हारा एडल्ट मेल, ठीक है, तो ये तुम्हारा एडल्ट का ए है तो उससे 7 बन गया, ये तुम्हारा एम है इससे 3 बन गया, तो 3.7, 3.7 एडल्ट मेल को चाहिए। ऐसे भी याद कर सकते हो, ठीक। तो इतनी चीजें हैं जो तुमको safewater या safeandwholesomewater में पता ही होनी चाहिए। अगर मैं बात करूं सवाल की तो भाई साहब बहुत ही ज्यादा स्टार क्वेश्चन है safewater. तुमको थ्योरी एग्जाम में सीधा सीधा शॉर्ट नोट आ जाता है, short note on safewater, या तो शॉर्ट नोट आ जाएगा या वेरी शॉर्ट नोट आ जाएगा safewater पे वेरी शॉर्ट नोट लिखो, तो थोड़ी सी जानकारी आपको होनी चाहिए, ठीक। उसके बाद मैं बात करूं वाइवा की, तो भैया वाइवा के लिए तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, सीधा तुमसे बोल दिया जाता है safewater को डिफाइन करो, या wholesomewater क्या होता है ये बताओ, या pollutedwater किसको कहोगे ये बताओ, या contaminatedwater किसको कहोगे ये बताओ। सीधा सीधा सवाल होता है वाइवा का, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक। सेकंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है तुमसे कि रूरल और अर्बन एरिया में जो डोमेस्टिक पर्पस है उसके हिसाब से कितनी रिक्वायरमेंट होती है पर कैपिटा पर डे के हिसाब से, तो वो भी तुमको पता नहीं आनी चाहिए, ठीक। तो ये तो हो गया भैया कि वाइवा में क्या क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर मैं बात करूं एमसीक्यूज की, तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट है हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी अलग-अलग एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू तो मुझे ये कईयों बार मिला है कि भाई साहब safewater क्या होता है या wholesomewater क्या होता है, तो वही पैथोजेनिक एजेंट नहीं है, हार्मफुल केमिकल्स नहीं है, ओडर और कलर नहीं है, डोमेस्टिक पर्पस के लिए अच्छा है। इस पे मेरे को कई बार एमसीक्यू मिला। एमसीक्यू इस पे भी मेरे को कई बार मिला है कि डेली रिक्वायरमेंट डोमेस्टिक पर्पस के हिसाब से कितनी होनी चाहिए रूरल एरिया में और अर्बन एरिया में, कई बार एमसीक्यू मिला है। और ये 40 से 60 लीटर के बीच की भी एक बार वैल्यू रख दी थी 55 लीटर, तो ये भी एमसीक्यू मिला है। और एक एमसीक्यू मेरे को, दो एमसीक्यू इनफैक्ट इस पे मिले थे कि फिजियोलॉजिकल रिक्वायरमेंट अडल्ट मेल की कितनी होती है और 12 साल की लड़की की कितनी होती है, ठीक। तो ये भी एमसीक्यू मिले हैं। तो इतनी चीजें हैं जो आपको safeandwholesomewater में पता ही होनी चाहिए। Thank you.